नहा रही थी और उस वक्त उन्होंने चाबी लगा के बाहर से दरवाज़ा खोला और अंदर आए। दस साल की उम्र में मैंने इस चीज़ के बारे में अपनी बुआ से कहा, तो मेरी बुआ ने मुझे तब बताया, रेप तो नहीं हुआ ना, पेनिट्रेशन नहीं हुआ, वो सिर्फ हाथ लगाते हैं आपको। था मुझे बस निकल जाना था इस घर से, तो मैंने भाग के उनसे शादी करी। नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर पल्लवी भुरके है। मैं एक साइकोथेरेपिस्ट हूँ। पिछले तीस सालों से बॉम्बे में प्रैक्टिस कर रही हूँ। ये जर्नी जहाँ तक मुझे लगता है आपको सक्सेसफुल लगेगी, you will see that it is very huge, very big, पर मेरी एक जर्नी रही है। इस सफ़र की सफरिंग से बात शुरू करते हैं। ये शुरू हुई मेरे लिए जब मैं बहुत छोटी थी, जब समझ नहीं थी, एंड uh, बुआ के पास पली बड़ी। अब बुआ के पास क्यों? uh, क्योंकि मेरी बुआ को कोई बच्चे नहीं थे। वो मुझसे बहुत प्यार करती थी और इस वजह से उन्होंने मुझे गोद ले लिया, मेरे पापा से मांग लिया। ऑफिशियल अडॉप्शन तो नहीं था, पर उन्होंने मुझे अपने पापा से मांग लिया। मेरे पापा भी बहुत जेनरस थे। उन्होंने सोचा कि शायद आ, मेरी सबसे प्यारी बच्ची को अगर मैं अपनी बहन को दे दूँ तो she'll have a better life, अच्छी अच्छी ज़िंदगी मिलेगी उसको। तो इस उम्मीद से मेरे पापा ने भी उनको दे दी। अनफॉर्चुनेटली ये बात वहाँ ख़त्म नहीं हुई, वहाँ से मेरी सफ़र की सफ़रिंग शुरू हुई। एंड uh, उस दरमियान मेरे फूफा जी जो थे, मेरी बुआ बहुत रिच थी, तो मेरे फूफा जी को शायद बहुत इनसिक्योरिटी हुई इस बात को लेके। उन्हें ऐसे लगा कि शायद उनकी वाइफ उसकी सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर देगी या उनके परिवार वालों को कुछ नहीं मिलेगा। तो इस इनसिक्योरिटी की वजह से शायद उन्होंने मेरा स्वाभिमान धीरे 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 काटते गए। और ये कैसे किया? सेक्सुअली अब्यूज करके। ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। जब मैं इसके बारे में आज सोचती हूँ तो एक धड़कन रुक जाती है। मेरे आज भी दिल की धड़कन बहुत तेज हो रही है जब मैं इसके बारे में बात कर रही हूँ आपसे। ये एक बार का मामला नहीं था, ये बार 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 होता गया और बहुत धीरे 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 होता गया। इनिशियली वो मुझसे बिल्कुल बात नहीं करते थे। हर बार मुझे बहुत गंदी अनवांटेड निगाहों से देखते थे, जैसे कि तू यहाँ फिट होती नहीं है, तू क्यों है इस घर में।
तो जब एक छोटे बच्चे के साथ ऐसी वाली फीलिंग होती है तो वो बच्चा हर एक चीज करने को तैयार होता है जिसकी वजह से उसको एक्सेप्टेंस मिले, जिसकी वजह से उसको स्वीकृति मिले उस घर में। और शायद यही वजह थी कि मैंने उनको पहली बार अपने आप को हाथ लगाने दिया और उस वक्त शोर नहीं मचाया, बिकॉज जब वो मुझे हाथ लगाते थे तब वो मुझसे स्माइल करके बात करते थे, तब वो मुझसे बहुत प्यार से बात करते थे। और एक छह साल की, सात साल की, आठ साल की बच्ची को और क्या चाहिए होता है? वो चाहते हैं कि दुनिया का हर एक इंसान अपने से प्यार करे। ये नहीं जानते, वो बाउंड्री नहीं जानते या वो दीवार नहीं जानते जहां पे उनको ना बोलना है। कोई समझा भी नहीं पाता उनको, और उनको ये समझ में भी नहीं आता कि ये बात करे तो किससे और कैसे, ये गलत है या नहीं है। इस चीज को समझना बहुत मुश्किल था मेरे लिए उस वक्त। सबसे पहले तो हम ये कल्पना करते हैं दिमाग में कि ऐसी चीजें रातों को होती है। मेरे साथ तो ये चीजें दिन में होती थी। उस वक्त जब बुआ काम पे जाती थी और ये घर पे रहते थे। तो एक दिन ऐसे हुआ कि मैं बाथरूम में गई थी, ये पहली बार की बात है। मैं बाथरूम गई हुई थी, नहा रही थी, और उस वक्त उन्होंने चाबी लगा के बाहर से दरवाजा खोला और अंदर आए। And that was not easy, बहुत बहुत मुश्किल था, क्योंकि कोई आपको बिना कपड़ों के ऐसे देख रहा है, जहां पे आपको बताया जाता है कि बिना कपड़ों के, छोटे कपड़ों में किसी के सामने आना नहीं है, और इन्होंने मुझे बिना कपड़ों के देख लिया। उस वक्त वो नजदीक आए, उन्होंने मेरे कंधे पे हाथ रखा और फिर धीरे-धीरे उनके हाथ मेरे पूरे बॉडी पे चलने लगे। मैं उसी वक्त मेरा एक हिस्सा मर गया, इस वजह से क्योंकि मुझे ये सहन करना है। मैं समझ नहीं पाई, मैं समझ ही नहीं पाई क्या हो रहा है। एक तरफ ये स्पर्श जो है वो अच्छा नहीं लग रहा था, पर ये स्पर्श से मुझे उनकी जिंदगी में स्वीकृति मिल रही थी। तो ये अनुभव में पल्लवी कहीं मर गई। एक पल्लवी का जो सेंसिटिव हिस्सा है, सह एक सेंसिटिविटी जो है वो मर गई। और धीरे-धीरे मैं अपने आप को खोने लगी। हर एक एक्सपीरियंस के साथ मैं अपने आप को खोने लगी। तीन चार साल मैंने सहन करा। जब धीरे-धीरे सेक्स एजुकेशन के नाम पे समझ में आने लगा स्कूल में कि ये गलत है, जब मैं दस साल की हुई, दस साल की उम्र में मैंने इस चीज के बारे में अपनी बुआ से कहा।
तो मेरी बुआ ने मुझे तब बताया, ये नॉर्मल है, नेचुरल है, होते रहता है, इग्नोर करो। रेप तो नहीं हुआ ना, पेनिट्रेशन नहीं हुआ, वो सिर्फ हाथ लगाते हैं आपको और बाकी सब चीजें करते हैं, पर पेनिट्रेट तो नहीं करते ना, तो इट इज ऑल राइट। ये मुझे बताया गया। जब मैंने अपनी माँ से ये बात करी एक साल और हिम्मत करने के बाद, तब मेरी माँ ऐसे माहौल में थी कि वो नहीं हेल्प कर पाई, वो खुद ही बहुत मजबूर थी उनकी एनवायरनमेंट को लेके। तो जब मैंने सोचा कि जब मेरी माँ, मेरी बुआ ये बात नहीं समझते हैं तो दुनिया में और की कौन कौन समझेगा ये बात। और इस वजह से फिर मैं चुप्पी धरे बैठी। पर हर मोमेंट, हर बार ये ये सिचुएशन जो है हफ्ते में एक बार होती ही थी मेरे साथ। ऐसे उम्र कटती गई और मैं 16 साल की हुई जब जाके मैंने थोड़ी हिम्मत करके अपने पापा से ये बात करी। ये पापा से जब मैंने बात करी तो वो बहुत नाराज हुए, बहुत अपसेट हुए, बहुत ही गुस्सा हुए और उन्होंने तब जाके मेरे अंकल को कॉन्फ्रंट किया। उन्होंने जाके उनसे बात करी। पहले तो दो चमाट लगाए, वो चमाट मेरे दिल को बहुत सुकून ले आए थे, क्योंकि अब मेरे जिंदगी में एक ऐसा इंसान है जो शायद मुझे प्रोटेक्ट कर पाएगा। और उसी हिम्मत से मैंने अपने पापा से कहा कि मुझे उनके यहाँ नहीं रहना है। पर मेरी बदकिस्मती, मेरी बुआ उस वक्त बहुत बीमार पड़ गई और उस बीमारी की वजह से मेरी पापा की हिम्मत नहीं हुई मुझे वापस घर ले जाने की, और मेरी मजबूरी का सिलसिला फिर से कंटिन्यू होते रहा। अब ऐसी बात हुई कि उस दरमियान मैं एक लड़के से मिली जो सुकून की ठंडी हवा ले आया मेरी जिंदगी में, जो अपनापन दे आया, जो बहुत सारा प्यार ले आया। और ये मौका मैंने सोचा बहुत ही अच्छा है कि मैं अगर इस घर से निकल जाऊं, ये घर से मैं चली जाऊं, तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी, बहुत सुकून मिलेगा। और हम दोनों के बीच प्यार होने लगा। 17 साल की उम्र की थी तब से जो प्यार फूलने लगा। पर मेरे और मेरे हस्बैंड, अभी तभी के हस्बैंड के बीच 10 साल का उम्र का फासला था। वो मुझसे 10 साल बड़े थे। तो उनके घर में शादी की जल्दी थी, मुझे भी इस घर से चले जाना था, मुझे बस निकल जाना था इस घर से। तो मैंने भाग के उनसे शादी करी।
और ये शादी भाग के इस वजह से करनी पड़ी क्योंकि मैं बहुत उम्र में छोटी थी, मेरे पापा अग्री नहीं करते और उनके घर में मैं बहुत छोटी थी, इसलिए वो अग्री नहीं करते करके हम दोनों ने घर से भाग के शादी करी। और फिर उसके बाद जिंदगी के तेरह साल बहुत सुकून, जैसे एक फेरी टेल में मैं आ गई, परियों की दुनिया में बहुत खुश थी, बहुत सुकून की भरी जिंदगी थी। उनकी जॉब की वजह से हम परदेश चले गए, वहां पे मेरे बहुत दो प्यारे बच्चे हुए और बहुत ही जिंदगी अच्छी चल रही थी। ऐसे लगा कि अरे सिंड्रेला की स्टोरी, सफरिंग हुई, happy ending and they lived happily ever after वाली स्टोरी हो गई। बट देन जिंदगी को तो होना ही था। तो जब मेरा छोटा बेटा दो साल का था, तब अचानक से मेरे ऊपर एक दूसरा बम गिरा और ये बम था सेपरेशन का, Divorce का। मेरे पति ने मुझे परदेश से इंडिया भेजा और इंडिया में आके मैंने ये जाना कि उन्होंने मेरे सारे अकाउंट्स खाली करे हैं, पैसे नहीं हैं मेरे पास, कोई सहारा नहीं है। और जब जाके मैंने पूछा ये क्यों, तब पता चला कि मेरी बहुत ही अच्छी सहेली, जिसको मैंने अपने घर में रखा, जिसको मैंने अपने घर में इनवाइट करा, क्योंकि परदेश में अपना नहीं था उसका कोई, तो उसको मैंने अपना घर गिफ्ट में दिया शायद परोस के, तो उसने मेरे पति को अपना लिया। मेरे पति ने मुझे बोला मुझे उसके साथ रहना है, तुम्हारे साथ नहीं रहना है, तुम तुम्हारे बच्चे देख लो। और उन्होंने अपनी सारी जिम्मेदारियां काट ली। उन्होंने उस जिम्मेदारी को लेने से इनकार किया और मैं फिर से टूट गई। मैं सिर्फ बत्तीस साल की थी तब, और तब अचानक से मेरी पूरी दुनिया हिल गई। कोई फाइनेंशियल बैकिंग नहीं था, कोई इमोशनल बैकिंग नहीं था, ना इन लॉज ने एक्सेप्ट किया, ना मायके वालों ने एक्सेप्ट किया। तब तक मेरे पापा गुजर चुके थे, तो मेरा सबसे बड़ा सपोर्ट मेरे पाँव के नीचे से निकल गया था और मुझे अपनी जिंदगी बनानी थी। मैं जब शादी करके उनके पास गई थी तब मैं सिर्फ एक कॉमर्स ग्रेजुएट थी और कोई ज़्यादा क्वालिफिकेशंस मेरे पास थी नहीं। जब मैं वापस आई तो मुझे ये महसूस हुआ कि पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर मैं सिर्फ कॉमर्स ग्रेजुएशन की डिग्री लेके नौकरी ढूंढने जाऊंगी तो मैं अपने बच्चों को पाल नहीं पाऊंगी। वो यहाँ थे जिंदगी में, अबंडेंस में, जहाँ उनकी भरभराट वहां से आए थे और जमीन पे आ गए थे।
तो मुझे ये फासला उनके लिए कम करना था और इस फासले को कम करने के लिए मैं हर एक चीज निभाने को तैयार थी। सो, यहाँ पे बत्तीस साल की उम्र में मुझे ये महसूस हुआ कि पढ़ाई तो करनी है, क्योंकि पढ़ाई नहीं तो प्रॉस्पेरिटी नहीं, अबंडेंस नहीं। मुझे अगर अपने बच्चों को लाइफस्टाइल की जो कमी थी, यहाँ से यहाँ के बीच का जो फासला था वो मुझे कम से कम करना था उनके लिए, और उसके लिए मुझे पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी मैंने महसूस करा। तो बत्तीस साल की उम्र में मैंने वापस से पढ़ाई शुरू करने का फैसला करा। मैंने मास्टर्स इन साइकोलॉजी करा। मास्टर्स करते करते मेरे नसीब से मेरे पास जॉब आई साइकोलॉजी पढ़ाने की, और साइकोलॉजी पढ़ते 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 मैं साइकोलॉजी टीचर बनी। साइकोलॉजी टीचर के साथ मैं क्लिनिक्स में इंटर्नशिप्स करती रही, मैं डॉक्टर्स के साथ काम करती रही। तब जाके मैं, मेरा दिन सुबह साढ़े पाँच बजे शुरू होता था, मैं घर से साढ़े पाँच बजे निकलती थी और रात को दस बजे पहुंचती थी, क्योंकि मुझे अपने बच्चों की माँ और बाप दोनों का रोल निभाना था। और यहाँ से मेरी जर्नी हुई एक अलग स्ट्रगल की। जो भी पल्लवी उन सालों में खो गई थी, छह साल की उम्र से लेके बत्तीस साल की उम्र तक जो पल्लवी खो गई थी, वो पढ़ाई करते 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 धीरे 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 वो पल्लवी के हिस्से में जोड़ती गई और मैं अपने आप से प्यार करने लगी। ये जो सिलसिला है, ये जो पढ़ाई करी मैंने, पीएचडीज करी, मेरी डॉक्टरेट डिग्रीज हैं, और मैं जो अपने आप को समझ रही हूँ, जो मैं अपने आप को पहचानने लगी हूँ, जिसकी वजह से आज मैं दूसरों का दर्द समझने लगी हूँ। मैं दूसरों को उन स्ट्रगल से बाहर निकालने की कोशिश करती हूँ। और इन सब चीजों में मैंने अपने आप को नहीं खोया। मैं सिर्फ एक बेटी बन के नहीं रही, मैं सिर्फ एक पत्नी बन के नहीं रही, मैं सिर्फ एक माँ बन के नहीं रही, मैं पल्लवी भुर्के की आइडेंटिटी बनने चाहती थी और जो मैंने पाई, मैं पल्लवी भुर्के बन के मैंने अपनी आइडेंटिटी पाने के बाद फिर अपना, मैं इंडिया की, जैसे मैंने कहा, मैं इंडिया की first inner child teacher trainer हूँ। तो ये जो मकाम मैंने हासिल किया वो एजुकेशन के अलावा पॉसिबल नहीं था, ये मैंने जाना। और मैं ये सोचती हूँ कि आप अगर पढ़ लेते हो तो आप अपने आप को अच्छे से जानते हो, और पढ़ाई अगर आप करते हो, कुछ भी पढ़ो आप, not just formal education but generally आप अगर कुछ भी पढ़ते हो, कुछ भी ग्रोथ रिलेटेड आप पढ़ते हो, तो आप अपने आप को इस मकाम तक ला सकोगे। मैंने ये जाना कि हर बार टूटती गई, बिखरती गई, अपने आप को जोड़ती गई, फिर बिखरती गई, फिर जोड़ती गई, और ये मेरे साथ दो तीन बार हुआ।
तब जाके एक पड़ाव पे आके जब मेरे बच्चे बड़े हो चुके थे, अपने आप का ख्याल रख सकते थे, तब जाके मुझे फिर प्यार हुआ। और मुझे फिर एक इंसान ऐसा ज़िंदगी में मिला जिसने मुझे प्यार पर यकीन करना सिखाया। तो ये बात तो पक्की है कि प्यार एक ही बार होता है, ज़रूरी तो नहीं है। ये बात भी पक्की है कि क्या वो प्यार गलत था? नहीं, मैंने उस प्यार में भी बहुत सारा सुकून के मौके मुझे मिले हैं। पर आज जाके जिस इंसान के साथ मैंने शादी करी है, छह साल हुए हैं मेरी शादी को, वो मुझे बहुत सुकून के साथ रखते हैं। मेरे बच्चे इस डिसीजन में, ये निर्णय में मेरे साथ है और उन्होंने मुझे इस मामले में सपोर्ट किया। तो मुझे ऐसे लगता है कि अगर मैं कर सकती हूँ, इतनी बार बिखरने के बाद मैं अपने आप को जोड़ सकती हूँ, आप में से हर एक इंसान ये कर पाएगा। जिंदगी के स्ट्रगल में मैंने एक चीज पक्की महसूस करी है कि फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस जो है वो बहुत ज़रूरी है, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। ये जब मैंने जाना तो आज मेरी ज़िंदगी मेरी खुद की आइडेंटिटी है, मेरी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस है और ज़िंदगी में प्यार भी है। और अगर ये मैं कर सकती हूँ तो मैं मानती हूँ कि हर एक इंसान ये अपने लिए कर सकता है।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।